हलो गाइस, वेलकम टू स्पेशल एजुकेशन दोस्तों आज की स्विड में हम बात करें करेंट अफेर के बारे में आज का यह जो हमारा सेशन है यह अवोर्ड्स और्ड ओर्ड का इससे पहले फॉर्स पार्ड अप्रोड किया था जो जिन लोगों ने वह वह वाला फॉर्स दोबारा रिबीट कर रहा हूँ, लोगेश्ट डोक्युमेंटरी की केड़गरी में वो कौन सी डोक्युमेंटरी है जिसको गीनिस अवोर्ड मिला है उसका नाम है 100 एयर ओफ क्राइसोस्तम, 100 एयर ओफ क्राइसोस्तम को आपका गीनिस अवोर्ड मिला है इन दा केड़गरी about for 2018 तो उस फिल्म का नाम बताना है उस फिल्म का नाम है मदू मानी दा स्टेशन ओफ कलर्स ठीक है मदू बनी दा स्टेशन ओफ कलर्स ऑप्शन नमबर बी इस यूर राइड अंसर अगला कोशन हमारा पात है जिन को परमविर चक्र मिला था उनका नाम आप लोग को बताना है उनका नाम है है मेजर सोमनात शर्मा अगला कोशन हमारे पास है यहाप पर इसी लिखा हुए है इसका मतलब होता है इंडिपेंड़ेड चार्ज तो यूनियन Minister for Youth Affairs and Sports Independence Charge Comferred with the National Youth Award for How Many Individual तो कितने इंडिविज़ल को ये वाला अवोर्ड दिया गया है इसका जो दोस्तों राइडंसर है वो है 20 इंडिविज़ल को ये वाला अवोर्ड दिया गया option number C 20 इंडिविज़ल ठीक है ये चीज आपको याद रखनी है अगला question हमारे पास है Who won the best director award इन में से किसको best director award मिला है 66 national film award में बात और यहाँ पर best director award की तो ये मिला है दोस्तो आदित्या धर आदित्या धर को best director award मिला है इन दा 66 national film award आदित्या धर को जो best director का अवोर्ड मिला ये आपका उरी movie के लिए मिला ठीक है उरी the surgical strike movie थी न उरी the surgical strike इस movie के लिए ये वला award मिला है आदित्या धर को इससे पहले मैंने दोस्तों कल के वीडियो में question discuss किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि best actor award किसको मिला है national film festival में तो best actor award भी आपको याद रखना है director तो होगे अदित्या धर और best actor एक थे विकी कोशल जिनको उरी movie के लिए मिला है और एक थे आपके आउशमान खुराना जिनको अंतादून movie के लिए मिला था इन दोनों के नाम भी आप लोग को याद रखने है important है आपके exam के point of view से अगला question हमारे पास है which of the following Indian documentary film nominated for the Oscar इन में से कौन सी इंडिया की documentary film है जिसको Oscar के लिए nominate किया गया Oscar के लिए nominate हुई है ये वाली film इंडिया की documentary film है तो उसका नाम बताना है वो है मोती बाग उत्राखंड याद दख लेना थी कि उत्राखंड के farmer की life पर ये वाली film बनाए गई थी जिसका नाम है मोती बाग documentary film है जिसको Oscar के लिए nominate किया गया है ठीक है next question दोस्तों हमारे पास है 7th number question PM will be honored by the Bill and Melinda Gates Foundation हमारे जो प्राइम मिनिश्टर है नरेंदर मोधी उनको Bill and Melinda Gates Foundation के दवारा owner किया गया which among the following initiative उनको owner क्यों किया गया क्यों उनको owner किया गया किस कारण से उनको owner किया गया पहली बात या आते कि कि किस ने owner किया तो Bill and Manila Melinda Gates Foundation ने owner किया क्यों किया क्योंकि उन्होंने स्वच भारत अभिहान चलाये था स्वच भारत अभिहान की कारण इनको ओनर किया गया तो राइडन सरा ओप्शन नमबर डी परदान मंत्री नरेंदर मोदी has been honored by the Bill and Melinda Gates Foundation for the स्वच भारत अभिहान initiatives ठीक है यह चीज़ आपको याद अखनी है अगला कॉशन मारे पास है विच उनिवर्सटी वोंदा मुलाना अबुल कलाम अजाद ट्रोफी 2019 कौन सी उनिवर्सटी को मुलाना अबुल कलाम अजाद ट्रोफी मिली है शोट फों में इसको माका बोलते है आपके एक्जाम में यह भी आ सकता है कि कौन सी उनिवर्सटी को माका ट्रोफी 2019 मिली है तो आपको याद एकना है माका का मतलब होता है मुलाना अबुल कलाम अजाद ट्रोफी तो यह 2019 की यह जो ट्रोफी दी गई है पंजाब यूनिवर्सटी चंडीगड को दी गई है तो आप्शन नमबर बी इस यूर राइट अंसर अगला कोशन हमारे पास है विच कंट्री विल बी गिविंग इस हाइस्ट सिविलियन अवोर्ड ओर ओफ जैद इन में से कौन सा कंट्री है जो अपना हाइस्ट सिविलियन अवोर्ड जिसका नाम है ओडर ओफ जैद वो इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी को दिया कहने का मतलब है कि ओडर ओफ जैद कौन सी कंट्री का हाइस्ट सिविलियन अवोर्ड है जो कि परदान मंतरी नरेंदर मोधी को दिया गया तो ये तो सिंपल सा कोशन है सब को पता होगा UAE United Arab Emirates का ये अवोड है High-East civilian अवोड है जो कि हमारे परदान मंतरी नरेंदर मोधी को दिया गया अगला कोशन हमारे पास है Who has been recently honored with the APJ अब्दुलकलाम अवोड अवोड दिया गया इसका जो दोस्तों राइट अवोड है के सीवन के सीवन जो हमारे इसरो के चीफ है उनको APJ अब्दुलकलाम अवोड दिया गया ठीक है important question मनता है ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन हमारे पास है National Unity Award ये तो सिंपल सा है National Unity Award क्यों दिया जाता है actually हमारा कोशन है जो ने National Unity Award है किसके नाम पर दिया जाता है on whose name किसके नाम पर दिया जाता है सिंपल सा कोशन है ये सरदार वल्लब भाई पटेल के नाम पर दिया जाता है इससे related आपको याद एकना 31st October को National Unity Day भी बनाते है 31st October को National Unity Day भी बनाते है ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन नेक्स कोशन इंतरफ मूव करते है और नेशनल वो जो हमारी स्टैच्टी ओफ यूनिटी है वर्ल्ली की सबसे लार्जेस्ट ये कहां पर है ये आपकी गुजरात में है नर्मदा रिवर के पास ये भी आपको याद रखना है अगला कोशन नमारा वास है According to the Airport Council of International Airport Council International के according कौन से एरपोर्ट को Best Airport Recognize किया गया है In Terms of Service Offered by Passengers दुबार रपीड कर रहा हूँ कौन से एरपोर्ट को Best Airport Recognize किया गया है In Terms of Service Offered by the Passengers पैसेंजर को जो सर्विस दी जाती है उसमें कौन से एरपोर्ट Best Airport है ये रिपोर्ट किसने दी ये आपको याद रखना है ये रिपोर्ट आपकी Airport Council International ने की International दी थी तो उस एरपोर्ट का नाम बताना है वहला एरपोर्ट है हमारा कोचिन इंटरनेशनल एरपोर्ट कोचिन इंटरनेशनल एरपोर्ट हमारा Best Airport है इन विच टरम्स इन टरम्स अफ सर्विस ओफर तू दे पसेंजर्स अगला कोशन हमारा पाथ है 30 नंबर कोशन इसका जो दोस्तों राइडन सरों का वो होगा शोन डॉल डांस इसको इसने क्रेट की हिस्टी क्रेट किया इंटरिं इन टु गिनिस बुक अफ वर्ल रिकॉर्ड इसके लावा आपको शोन डॉल डांस से रिलेटिट एक चीज या रखने है यह जो आपको शोन डॉल डांस है यह आपको कहां का डांस है तो यह आपका लद्दाख का डांस है यह भी आपको याद रखना है अगला कोशन हमारे पास है विच मुवी हैज भी नॉमिनेटिट फोर था 90 सेकंड ओसकर वोर्ड इन में से कौन सी मुवी को 90 सेकंड ओसकर अवोर्ड के लिए नॉमिनेट हुई है यह आपे नॉमिनेशन की बात हुई है यह अभी नॉमिनेट हुए ओसकर अवोर्ड मिलानी 90 सेकंड ओसकर अवोर्ड के लिए यह वली मुवी नॉमिनेट हुई है तो आपको इस movie का नाम बताना है तो इस movie का जो दोस्तो नाम है सबको पता होगा गली बोई option number C अगला question हमारे पास है which film won the best film award in the 20th edition of Nexus IFA award for 2019 इसका जो दोस्तो राइट answer होगा वो होगा option number B राजी, अगला question हमारे पास है who among the following has won the Nobel Prize in psychology इन में से किसको साइकलोजी में नोबल प्राइस मिला है इसका राइट answer रपताना है तो दोस्तो Peter J. Ratcliffe को William J. को और Greg L. Semina को इन तीनों को आपका साइकलोजी में नोबल प्राइस मिला है तो इसका जो राइट answer होगा वो होगा option number D तीनों important नाम है तीनों याद रखने है अगला question में पास है which of the following is the highest civilian award for the Bangladesh Bangladesh का कौन सा highest civilian award है तो वो है आपका एक्यूशी पदक एक्यूशी पदक is the highest civilian award of the Bangladesh अगला question में पास है 80 number question who won the social entrepreneur of the year award 2019 यहाँ पे social entrepreneur की बात हो रही है ठीक है न social entrepreneur of the year 2019 award किसको दिया गया तो यह दिया गया शान्ती रागवन को शान्ती रागवन has been won the social entrepreneur of the year award 2019 19 यह जो शान्ती रागवन है इसके अलावा एक और परसन थे जिनको यह वला award दिया गया उनका नाम भी याद रखना है एक तो आपको याद रखने है शान्ती रागवन एक और है दिपेश मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दिपेश सुतारिया इन दोनों को यह वला social entrepreneur of the year award 2019 मिला है ठीक है अगला question मारा पास है 19 number question who among the following has received the most effective स्वस्ता ambassador most effective स्वस्ता ambassador award किसको मिला तो दोस्तों यह जो आपका award मिला यह सचीन टैंडूलकर को मिला सचीन टैंडूलकर has been received the most effective स्वस्ता ambassador award ठीक है यह award किस ने दिया यह भी आप लोग याद अगने था यह award हमारे प्रेजिडेंट रामनात कोविंद ने ठीक है राम शिरी रामनात कोविंद ने यह वाला award सचीन टैंडूलकर को दिया था अगला question हमारे पास है हमारा आज का last question which of the following brand names has been award 2019 secretary of states award for corporate excellence अगर वीडियो अच्छी लाइए तो लाइक कर देना अगर इसकी PDF चाहिए तो आप लोग हमारे चैनल के WhatsApp ग्रूप और Telegram ग्रूप को जोइन कर सकते हो वहाँ पे आप लोगों को इसकी PDF मिल जाएगी और जो लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो